एक चमची पुछती है नरेंद्र मोदी जी आप में इतनी उर्जा कहां से आती है इतनी एनरजी कहां से आती है नरेंद्र मोदी जी का जावा आता है मैं बायोलोजिकल नहीं हूँ बायोलोजिकल नहीं हूँ पतानी चीजे कैसे होती है परमात्मा ने बेजा है और मैं बायोलोजिकल नहीं हूँ मैं परमात्मा का काम करता हूँ मुझे परमात्मा ने मिशन पे बेजा है हिंदुस्तान के किसान, मजदूर, प्रेस रिपोर्टर सब बायोलोजिकल मगर नरेंद्र मोधी बायोलोजिकल नहीं एक वियक्ति को बेजा, परमात्मा नहीं बेजा लुस्कार मैस्वीटी और आप देख रहें NBC24 हिमाचल प्रदेश की नहान में कॉंग्रेस के अधियक्ष राहूल गांधी, उन्होंने एक बड़ी वो हिंदुस्तानी बायलोजिकल नहीं है, बाकी जो हिंदुस्तान के लोग हैं, वो मेहनत करते हैं और जिस तरीके से उन्होंने कहा कि जब नरेंद्र मोदी कहते हैं कि हम तो direct परमात्मा से connect करते हैं यानी हमारा direct connection जो है परमात्मा से है ऐसे में राहूल गांधी ने तंच कस्ते हुए आगे कहा कि जिसका connection ही प्रमातमा से है उन्हें जरुत क्या है कुछ करने की उन्हें सिधे कहा कि नरेंडर मोधी जी हम आपसे एक सवाल पूशते हैं जरु ये बताईज़ है कि ऐसा जो खयाल है वो 24 घंटे आता है या साम में आता है या सुबह में आता है क्योंकि बिमारियां जो होती है वो कभी साम की होती हो कभी सुबह की होती है ऐसे मेरी राहुल गांधी ने तंच कस्ती हुए खुले मन से क्या कुछ कहा है नरेंदर मोधी को जर आप भी सुनिये अच्छा एक नहीं बात चली, यह पता नहीं, आपने सुना नहीं सुना, उन्हीं चम्चों के साथ इंतर्विउ में कि एक चम्ची पूछती है नरेंदर मोदीजी, आप में इतनी उर्जा कहा से आती है, इतनी इनरजी कहा से आती है, नरेंद्र मोदीजी का जावा आता है मैं बायोलोजिकल नहीं हूँ बायोलोजिकल नहीं हूँ पता नहीं चीजें कैसे होती है परमात्मा ने मुझे भेजा है और मैं बायोलोजिकल नहीं हूँ मैं परमात्मा का काम करता हूँ मुझे परमात्मा ने मिशिन पे बेजा है मतलब हिंदुस्तान के बड़े से बड़े महापुर्शों ने ये बात नहीं बोली मगर नरेंद्र मोधी जी को लगता है कि परमात्मा ने उनको चुना है सिर्फ उनको हम सब बायलोजिकल है हिंदुस्तान के किसहान, मजदूर, प्रेस, रिपोर्टर सब बायलोजिकल मगर नरेंद्र मोधी बायलोजिकल ने एक व्यक्ति को बेजा है परमात्मा ने बेजा है तो आपने सुना के किस तरीके से कॉंग्रेस के पुर्वध्यक्ष राहुल गांधी नी नरेंद्र मोधी पर जमकर का टाक्ष किया है उन्होंने कहा है कि नरेंद्र मोधी जी कहते हैं कि हिंदुस्तानी बायलोजिकल हम नहीं है वो कहते हैं कि जिस तरीके से कही न कहीं जो हिंदुस्तान के लोग है वो मेहनती होते हैं, काम करते हैं और ऐसे तो हमारा तो डाइरेक्ट जो कनिक से हैं उपरमात्मा से है ऐसे में जितने भी उनके चमचे होते हैं वो इस बात पर ठहाके लगाते हैं वाह वाह क्या नारा लगाते हैं और कहते हैं कि वाह आपने ये क्या बोला ऐसे में कहीं न कहीं जो बार बार ये चमचे की बात हो रही है वो इसको लेकर राहूल गांधी जमकर कटाच कर रहे हैं बात बात पर खुले मन से चमचे की बात कर रहे हैं ऐसा ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें, NBC24 धन्यबाद.